हेलो बच्चों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर और आज हम पढ़ने वाले हैं सच्ची मित्रता पर स्टोरी। ये स्टोरी है
क्लास फर्स्ट के पार्ट ट्वेल्व की सच्ची मित्रता या true friendship. बहुत ही अच्छी स्टोरी है। आप प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आप ये स्टोरी के बारे में जान सके कि सच्ची मित्रता क्या होती है। मुझे तो स्टोरी बहुत पसंद आई, आप सभी को भी बहुत पसंद आएगी।
तो दोस्तों, आप सभी को जाननी है क्लास फर्स्ट की सच्ची मित्रता की कहानी क्या है, तो चलिए हम सब साथ मिलकर इस स्टोरी को पढ़ते हैं और जानते हैं सच्ची मित्रता।
एक दिन की बात है, एक आदमी अपनी परिस्थिति से परेशान होकर बैठा था। तभी एक केकड़ा उस आदमी की ओर धीरे धीरे बढ़ने लगा। ये देखिए, एक आदमी बैठा है, इस आदमी के पास एक वो उदास बैठा हुआ है, उसके पास एक केकड़ा धीरे धीरे बढ़ने लगा है। तब उस आदमी ने केकड़े से कहा, आओ दोस्त, क्यों घबरा रहे हो? केकड़े ने आदमी के पास आकर उसकी परेशानी का कारण पूछा। आदमी करुण स्वर में बोला, क्या करूं दोस्त, दो दिन से ना तो कोई काम मिला है, ना ही मैंने कुछ खाया है। आदमी ने क्या करा, जब केकड़े ने पूछा तो आदमी ने मतलब उदास होके बोला कि क्या करूं दोस्त, मतलब वो बोल रहा है कि वो परेशान है कि उसके पास कोई काम नहीं है और उसने कुछ खाया भी नहीं है। उसकी बात सुनकर केकड़े को बहुत दुख हुआ। उसने आदमी से कहा, यहाँ काम नहीं मिलने वाला है, कहीं परदेश जाएंगे, मैं भी तुम्हारा साथ दूंगा क्योंकि तुमने मुझे अपना दोस्त कहा है। सुबह होते ही दोनों परदेश को निकल पड़े। चलते चलते शाम हो गई। एक छायादार वृक्ष के नीचे वे ठहर गए और आराम करने लगे। आदमी ने केकड़े से कहा, दोस्त मैं सो रहा हूँ, तुम्हें नींद नहीं आई क्या? थका आदमी थका हुआ था, पर गहरी नींद सो गया। केकड़ा जाग रहा था, उसकी नजर अचानक एक सांप पर पड़ी। वह आदमी की ओर बढ़ रहा था। क्या हुआ कि जब वो चलते चलते थक गए, एक पेड़ के नीचे जब वो बैठे तो आदमी ने कहा कि मैं थक गया हूँ, मुझे नींद आ रही है, तुम्हें नहीं आ रही क्या? तो वो सो गया। और उस केकड़े ने, केकड़ा जाग रहा था, उसने एक सांप को देखा जो कि आदमी की ओर बढ़ रहा था। देखिए आप पिक्चर में एक सांप आ रहा है। केकड़े ने आदमी को उठाने का बहुत प्रयास किया, परंतु आदमी थकावट के कारण गहरी नींद में सोया हुआ था। केकड़े ने सोचा, सांप मेरे दोस्त को काट लेगा। वह सांप की तरफ बढ़ने लगा। उसने सोचा कि भले ही मैं मर जाऊं, मगर अपने दोस्त पर आंच नहीं आने दूंगा। सांप आदमी के निकट आता जा रहा था। जो ही वह उसे काटने वाला था, केकड़े ने सांप की गर्दन जबड़े में दबाकर सांप के दो टुकड़े कर दिए। सांप के जहर से केकड़ा भी तड़प कर मर गया, परंतु उसने आदमी की जान बचा ली। इसे कहते हैं दोस्त वही जो कठिन समय में काम आए और अपनी जान तक दोस्त पर न्यौछावर कर दे। क्या होता है दोस्ती, क्या होती है दोस्ती? वो होती है जो कि किसी की कठिनाई में, किसी की परेशानी में जो जिसके काम आए वही सच्चा दोस्त होता है। तो इस स्टोरी से, कहानी से हमें क्या सीख मिली? इस स्टोरी से हमें सीख मिली है कि विपत्ति की घड़ी में ही सच्चे मित्र की
पहचान होती है। मतलब परेशानी में या विपत्ति या दुख में ही सच्चे मित्र की पहचान होती है कि हमारा सच्चा मित्र कौन होता है। जैसे इस केकड़े ने उस आदमी के साथ सच्ची मित्रता निभाई। तो अब मैं इसके क्वेश्चन आंसर आपको बताती हूँ। पहला प्रश्न है, आदमी क्यों परेशान था? तो आदमी क्यों परेशान था? क्योंकि उसके पास कोई काम नहीं था और उसने दो दिन से कुछ खाया भी नहीं था। केकड़े ने आदमी के पास आकर क्या कहा? केकड़े ने आदमी के पास आकर कहा कि यहाँ तो कोई काम मिलने वाला नहीं है, कहीं परदेश जाएंगे और मैं भी तुम्हारा साथ दूंगा। आदमी और केकड़ा परदेश क्यों गए? काम करने के लिए, क्योंकि यहाँ कोई काम नहीं था। केकड़े ने आदमी की रक्षा कैसे की? उसने सांप को मारकर आदमी की रक्षा की। केकड़े की जान कैसे गई? सांप का जहर केकड़े के अंदर भी चला गया था, जिससे केकड़े की जान चली गई। इसके शब्दार्थ देख लीजिए। परिस्थिति, परिस्थिति का होता है हालात या कंडीशन। करुणा, करुणा का दुखी, शोरोफुल। छायादार, छायादार का छाया वाला या शैडो। अचानक का एकदम, सडनली। प्रयास, प्रयास करना मतलब कोशिश करना, एफर्ट। आज का नुकसान या लॉस। न्यौछावर का कुर्बान, सैक्रिफाइस। ये हमारे स्टोरी और उसके क्वेश्चन आंसर और शब्दार्थ कंप्लीट हुआ। आप सभी को हमारी स्टोरी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे पार्ट को, प्लीज हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ओके, thank you. मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो लाती रहूंगी।